आर्थिक हैसियत मजबूत हुधा हुधैपनी, उनको रोजाई बीदेश वा कुने प्रतिस्ठित कमपनी को डीलर या ब्यापारी बने नौँ आफने माटो मा स्रीजन सिल उद्दमी बनने आकांच्या पलाई रहे। फलस्वरूप भक्तपुर को ददिकोट गाबी सा उड़ा नंबर साथ गामचा का सुसिल आफने खेत माँ फुल फुलाउं न थाले। अईले सुसिल को खेत मात्र फुले को चाई न फुल। उनको जिन्दगी माँ पनी फुल को संदर्य रह मुश्कान ले साथ दिये पछा। जे एस नर्शरी अर्थात जय बहादूर सुसिल नर्शरी बुबा को नाम जय बहादूर अनी छोरा को नाम सुसिल। नेपाल सरकार को निजामती कर्मचारी बाट अबकास पाय का जय बहादूर ले आपनो छोरालाई पुश्प वेवसाय मा लागना प्रेरीद गरे। नेपाल कॉमर्स केमपस मीन भवन बाट वेवस्थापन संकाय मा इसनातक करेका 32 बर्शिय युबा सुसिल खड़का। नाम जस्ताई काम रा विभारमा पनी उनी सुसील और परिशर में छान। में सहर संभारत पर विभारमा पूल लगां। विभां बड़ी बड़े उन्थे तहीं भुलारू अश्रा थीं। प्रेपले लेत्टीकर में मुल्य राम्रे प्याय में सुक्छ युख इसली तो की युख फुलेत्य ख़े और युख परच़ थानको इसदा पниц नोimiento पनेर आमले सुरू में चार रोपनी पांस रोपनी ज़ती जग्या में फुल लगाईया लगों दाखेरी रामरे तेसको रिजल्ट रामरे देख्या भक्तपुर को दधीकोट गाविश ओडान मर्शात गामचा का स्थानिय सुसिल्ले युटा युबा उध्यमिक रूप मा आपनो परिचय दिन सफल भाय का छा बिस बर्षको उमेर देखी नई आपनाई खेत मा फुल को बेवसाय थाले का उनले आपनो बेवसाय की जीवन मा एक पछी अरको गर्दै सफलता को सिरी चर्दै गाई शुरुआती का दिन मा घर संगय जोडिये को खेत मा चार रोपनी जग्गा मा फुल को मौसमी बिरुआ रोपे र फुल को खेती मा लागे उनी विस्तारै समय को माग र परिवर्तन संगय उनको बेवसाय गरने सैली र आकार मा पनी परिवर्तन हो दे गयो अहिले पंद्र रोपनी जग्गा मा टॉर्नेल बनाए र फुल को खेती गरे का चान उनले शुशिल फुल को बेवसाय बाट निकई आनन्दीत र खुशी चान बेवसाय मा तो मा एकडम साटिस्पाइचू अटिस्पाइचू कियो काम गर्दा खेर आखला आनन्दा आऊँशू कुझेपनी काम आम जबर जास्ती गर्शन मान क्यो काम आम शफल उने शक्दे नाम जुन काम गर्दा खेरी आमले वित्रल देखनको रमाहिल आऊँशा आनन्दा आऊँशा काम आईना योतो मेले कुने खेल खेले रहाँचू रमाहिलो संगाले इंटरजेन्मेंट गर रहाँचू पने जस्तो महसुष करे रहा अगाडी बड़े वने देफिनेटली आमी ओड़ा तार्गेट मा पूख संग फूल का बिरुआ संग खेल दाई एसको बजार ब्यवस्थापन मा समेत उनी दैनीक बेस्ता हम छान। शुरुवाती का दिन मा उन्नाइस प्रकार का फूल हरुको खेती गरे पनी अहिले जड़विरा, कार्णेशन, स्टाटीक, गोदावरी रा ग्लाडेरस गरी पांथ प्रकार का फूल लगाया का छानूनले अमली मस्तली चीनी इसमा पाज बराइटी अरला फोकस करया सम् इसमा ते जर्वेरा परसा, कार्नेशन, लीमुनियम, ग्लाडुलस, गोदावरी अमली इसमा अरुबनी सन खड़वर रूमा अरुबनी सन शन अथा, अमली सेलेक्ट गरेगो छेनी इसमा इसमा पाज बराइटी अरुलाई सेलेक्ट गरेशाम उनको नर्शरी मा उत्पादन भायको फ्फूल काठमांडव मैं खपतों छा, फ्फूल बेचे रामरो आमदानी गर्न सफल छन सुशिल क्रिशिव धमिलाई प्रुचान गर्न, निती लागू गर्न सकियो भने, फ्फूल उत्पादन लाई अंत्रास्टियक प्रविदी र गुणस्तरिय युक्त बनावन सकिने मा रुक्क छानोने संगुदर्य र खुशी संग जोडियेको यो व्यवसायले सुशिल को सिंगो परिवार मा पने खुशी र उमंगले येको छा परिवार का सबई सदस्य हरू बिहान साज हो सुशिल को ब्यवसाय मा शगाऊँ छान। एती हुदा होदै पनी केही समस्या जहले का छान। फूल को बिरुवा बिदेश बाट आयात गर्न। पर छा। मल अभाबले पनी निककाई सतां उछाउन लाई। सरकार ले मल को सहज पहुच को ब्यवस्था गरी दियेको छाई ना। अब त्यो टाइमान ना आए दे पाशी अब बाईर बड़ा आउनुपवानी चीज अवर महां तो पहुच को टाइमिंग भाई देना बनी आमले समस्या बाच्छा। अईलिए जेनून समस्या मेरो नहीं सकी मैल टाइमान मल देना बाईर आश्काई। तर समस्या हरुका बीच पनी निरंतर सफलता को स्नीडी उकली रहे का छन। उनी पुष्प बेवसाय मार मत। अधनी अतर्शगरू, वक्तपूर को दधी कोट गाविशा वार नमर साथ गामचा का सुशील खड़काले जशरी पुष्प बेवसाय लाई आपनो पेशार उध्योक को रुपमा स्थाफित गरने प्रयास गरे काशन। तैसले थोपरे यूबाहरू ले आपना वरी परी बाट इसते किसिमका संभावना अरू कोतल नसकनी ठूलो संभावना छा नेपाल वीत्राई। यस्ते देरे उधारन हरु बाट हमिले रामर समाज ले र समाज का तीवा हरु ले शिप्म पर्ने कुरा उद्यमसिलता नहीं हो यसले उद्यमसिलता बाट आखनो बेवसाय लाई शानो इसकेल बाट बाट बाए पनी शुरुवाद गर श त्यसले जिन्दगी माँ सफलता अवस्यत राकत गर श जिन्दगी को सफलता को सुत्र नहीं पुद्यमसिलता रा तिस्मा लांगनेवटा निरंतर प्रियासो भन्ना सक्षमा एतिवेला ये सरी सुसी लाईले राजदानीमा चिनिने फुन ब्यापारी बनी सके का छन। भक्तकपूर को यो प्रसंग पची लागाउं ललितपूर तर्फा जहां प्राय बचत तथा रेनमा केंद्री तुने सवकारी अरू पसु पालम तर्फपणी केंद्री तुन धाले कछन। प्रसंग जोड़ने छाउं ये सुसानों बिश्राम पची। खाना खानू अगाडी चर्पी गवय पची बच्चा को दिशा दोहे पची खाना पसकनू अगी साभम पानी ले हाथ दुने बानी बसाला। जन हीत का लागी ग्रामी खाने पानी तथा सरसथाई कोस बिकास समेथी। ललित्पुर को थसी खेलमा संच्वालित प्रतिवा बहु उदेशिय सहकारी सस्तामा अबद्ध किसाली। ठेचो मा सोर रोपनी जग्गा भाडामा लियर सामोहिक बाखरा पालन को सुरुगारी काशन। बस्ती बाट किही पर खेत को भीजमा लामो आकार को खुर। टारे बाट बुजी नियक्षिरमा सहकारी बसुपालान लेखिये को बोर। ललित्पुर को थेचो बजार बाट केही ओराल लागे पछी आउने ठाउं हो यो। यहां ललित्पुर को थासी खेल चौदमा संचाली प्रथिवाब उदेशी ए सहकारी सस्थाली मासु को बर्दो माख पुरा गर्न। सहकारी सदसी हरुको आये आर्जनमा ब्रिधी गर्न। बेवसाइक बाक्रा पालन को थालनी गरे को छुछ। मासु उद्पादन को लागी चें नेपाल ले अन्ने देश परुसांगा परनिर्वर हुनुपर ने अवस्ता है। तड़कार रुप माँ देखें। त्यू अवस्ता लाइक के हत सम्मा पनी कम गर्न को लागी। रो किसान अरुलाई पनी बाक्रा पालन बाटा प्रसस्ता रुप माँ आया आर्जन पनी गर्ना सकीन चा। रो येस कोचें बजार पनी रामरोसा बननी एवडा उधाराणी ये कार्ये वस्त किरिशी छेत्रागो बननी इसाबले। हमिली बाक्रा पालन लाई छें प्राथा मिक्ताक साथ उगरे काशन। यो सहकारीमा यहाका इसान यहरूमे जुटे काशन। बचत तथार्मीड अवसदी उपचार सुपत पसल लगायक का काममा सखलता पाये पछी। यो सहकारी गतब विशाक देखी बाक्रा पालन तर्फ आकर्शित बयकु हो। इसका लागी नुवाकोट, काब्रे, धादिं लगायत का ठाउं बाट, जन्डए एक सई इस्थानिये जात का बाक्राहरू लियाई सक्येको छ। बाक्रा पालन थाले को यो जगा सहकारी को विना। यहाको सोर रोपनी जगा बार्शिक 10,000 प्रती रोपनी को दरले भाडामा लियेको हो। जन्डए 20,000,000 को लगानी मा 25,000 बाक्रा पालने सम्रचना निर्मार भायको छ। जिस्तो हावापानी भयकोले इस्तानी बाक्रा संगा बावरी र जमुना पार्गो क्रस्ट कराए र बाक्रा उत्पादन गरने कामको थालानी भयको छ। बाक्रा लाई चाईनी डाले घास पनी रुपन थाली एको छ। एक पर्श वित्र एक से पचास माउत तयार करी बाक्रा उत्पादन लाई ब्यापब बनने यूजना न चन्छन यू सहकारी का सदस्चिहर। यू सहकारी मा 14 सए सदस्चिहरु छन। इनलाई मात्रे मासु उपलब्द गरन सक्यो वने लाखों को कारवार उन्छ। बर्शेनी अरबों को मासु आयात उन्छ निपालमा। तेसमा पनी बाखरा को मासु को माग अप्देदिक छ। एही आवसेक तालाई बेवसाइक अवसर को रूपमा लिये र सहकारी मार्फद बाखरा पालान को काम मा जूचे का हुन उन्छ। एसमा अमिले अजै बाखरा हरु ठपनी रा मासु आपादन को इसाबले उन्छ जात का बोका हरुको प्रयक गरनी रा माउ बाखरा हरु बडाऊंदेई लाई जानी रा तेसबाटा बायको आपादन लाई चे बाजार मा बिक्री वितरन गरनी लगायत। आमियरको सदस्य हरु जो चैंगी बाखरा पालन मा इच्छो कुनुँँँच उवहरलाई पनी बाखरा पालन संबंदी विविन्न ग्यान अरु प्रदान गरनी रा उवहरलाई बाखरा ने पनी प्रदान गरनी खालको उदेशी हरु रायकोश बेक्तिकात रुपमा ठूले लगानी आवसेक पर्छ बाखरा पालन का लागी। तरह सहकारी मार्फत ज्यादा यूटे इले देरे लगानी गरनी पर देना। थोरे लगानी बाट्र पली बाखरा पालन विवसाई गरना सकिन्छ। मान चेली पड़े पची गरनी वन्यों क्यों वन्यों जागीर खाने वन्यों ने एवडा कल्चर बनी सकेगोश। तेती मात्र वईना तेरे ही संबाब्वेता अरू आमरो देश मेही छन। आमरे भूमी माँ छो आमी चें यहां बाट कोरिया अरबियन कांट्री अर्मा गोयरा पनौन उर्चराउश। अथा बेडा पालन गर्श। त्यांका फाम अर्मा काम गर्श। तर आफने देश वित्र पनी यह काम अरू आमी गर्णा सक्ष। बननी खालको सोच यहां आट चें आमी राख दयन। रम युभा साथी अर्लाई की अन्रोद गर्णा चांशु बने अईलेको अबस्तामा यहां आरूमा यहां आट केई गर्शु बननी जोश। रा सोदेश काई भूमिया पनी तेरे काम अरू गर्णा सक्ष। बनने युटा सकारात्मा सोच यहां राख दीन। बाए बने बाखरापालन मा मात्र हाई न। अब आट क्रिशी छेत्र अरू बटा पनी यहां ले बीदेशमा गवायरा जुन दुखा अंडर पाउनु परने उन्चा जति तियां कमाउनु न। तेति यहां पनी आपनी देशमा आपनी परिवार संगा बसेरा खायरा लायरा कमाउनु शकनु न। ललीदपुरका बासिंदा को यो प्रायसले एही बताऊंच के अंत एस्तो गर्न सत्र देन। युवा नेत्रितोमा संचालीत यो सहकारीले आफना सदेशी अरुडाही नौला नौला काममा अव्यस्त गराउन धालेको छा। ललीदपुरको यो प्रसंग पचि ललीदपुरकाई मानी खेलमा ट्राउट माक्छा को ब्याबसाइक उत्पादन थालेका किसान हर को मेहनत को प्रसंग जोडने चोंग यो सानों पिस्राम पचि ललीदपुरको मानी खेलमा गाविशा ओडा नंबर आठ ठोसने खोलामा संचाली नेपाल रेंबो ट्राtałब माचा पालाँ ग्रिशक समुवली माचा को ब्याबसाइक उत्पादन धालेको चाँ ट्रावड माचा पालन बाटकिसान अर्व़ी उल्यक्ष्य सफलता आसिलगारिका चाँ चीशो औनी सफा पानीमा हुर्गनी मांग्साहारी माझा हो रेन्बो ट्राउट पचिलो समय मा नेपाल मा रेन्बो ट्राउट को व्यवसाइक उत्पादन व्यापक हुन धालेको छब जल्सरत का हिसाबले धनी र चीशो पानी का मुआन प्रसस्त भाई का कारण नेपाल मा ट्राउट माझा को व्यवसाइक उत्पादन को सम्भावना अत्य धिक्छ एही कुरालाई मद्धे नजर गरड़े ललितपुर्मा क्रिशक हरूले समह बनाएर ट्राउट माझा उत्पादन गर्न धालेका छन नेपाल मा रेन्बो ट्राउट कसरी रामरो हंचा बने राच जन्ता हर लाई देखाऊने जो किसान हर लाई इच्षु किसान बने राच जे उड़ाह शर खार लाई पनी यो बेवसाएबड़ा यसतों किस्यमको समेत कमर्शीलाईजेशन उनसक्च बननी किस्यमको ललिद्पूर को मानिखेल गावीश उडा नमबर आठ ठोसने खोलामा नेपाल रेन्बो ट्राउट माचा पालन ग्रिशक सम्मुह मार्भत 20 रोपन जगाल लियेर प्यवसाइक उत्पादन थालेका किसान हरू अहीले लाखों को कारवार गरने अभस्तामा पुगे काशन योता हैनल्स अब रामरुशन गरन शक्यों वहने एक टन उत्पादन गरदा अखिर तो करीब आठ लाक रुपे आउँँछ यो रामरुशन कीसिमले गरने वहने दस बार टन बने योता मामुली की सामले रामरुशन टेक्नोलोजी पुरायर गरे वहने दस टन रामरुशन नि प्रविती युक्त बनावनी उदेश सेले व्यावसाई क्रिशी तथा ब्यापार आज़नादे यो समहलाई 29,500,000 रुपे आको आथिव सयो गरे को छ जस अंतर्गत माचा को याचारी हाउस निर्माट बारा उटा पानी बगने पुखरी आठोटा नर्शरी माचा को दाना उत्पादम का लागी चाहिने मेशिन ओजार लगायत का बिशाई माँ सहयोग गरे को छ यो पाक्ट को कारन ले एदी साची के यसलाई प्रवाबकारी डंगले अनुगमन भई दियो भने रह साची के किसान अरले जोले चाहिनी अनुधान पाउन होंजा वाहरले पेनी यो ह दिनी ओवने यो पाक्ट को प्रोगाम ले डेसमा वोड आमोल परिवर्तन किर्शीमा उन्जा बननी मला लागाचे कूल 31,64,000 को उपायाजना मद्धे क्रिशक हरूले 22,64,500 रुपया को लगानी गरी ट्राउत माचा उपादन लाई ब्यावसाईक रूप दिनी अभ्यास माचन समह का सदस्य हरू अरू माचा जस्तो अरू चैकुने बिजनेस जस्तो यहाज हो द्राई अरी शेंशेटिव परकार कू अरी छक ने खाने खाने खुरा इसलाइ बसने ठाउं, इसको सफाई, इसका बिविद अन्य पनी थुब्राइचन, इसको कुराराई चाहिनी गईडाई सम्मा पुगेर गर्नु पर्छा तेस्मा सफलता प्राप्ता होंचा, एदी हमले रेन्बो ट्राउट पालने किलो को प्रति किलो को आट से नौसे रुप बिगत को अनुबाबले मलायू छे शिकाया। प्राउट उत्पादन को केंद्रकारुप मा परिचित अनुबाबले मलाय। प्राउट परिचित अनुबाबले मलाय। पड़े पची जागिरेई खानुपर्छा बनने हामरो समाज को परंपरागत, सोच बदलना, स्वैचिक, र्वाजनेतिक अनि सामाजिक छेत्रमा स्वक्रिय व्यक्तिहरू। ये सरीने क्रिची उद्यम तर्फा केंद्रित हुने हो बने, क्रिची क्रांती मारफत नेपाल को आर्थिक विकास संभब हुन्छा बन्नेमा दुईमाच छाई। आवस्त, आजला यतिने, यो कारिक्रम मा हामी तपाईं दर्शक सामू आजको नेपाल को येस्ताई बास्तविक्ता रा आवसेक्ता राख्षों। जसले तपाईं हाम्रो जीबन को गती र सैली संग सिधा सरोका राखे को बन्छा। तपाईं संगपनी कुने येस्ता विशेर रुच्छान्बने हामिलाई संपर्ग गर्मस। अरको अप्ता नया विशेका साथ उपस्तितुने छों। तब समका लागी नेपाल तुडे हिनुट विदा चाहांच नमस्कार। अर्मस्कार।